हेलो आज में आप लोग साथ आम खिर की रेस्पी शेयर करने जा रही हूँ आम को मौसम चल ला है तिसमें आम खिर बनता है ये और ठंडी ठंडी आम खिर बहुत अच्छी लगती है खाने में तो कमेंट करके जरो बताइएगा और एक लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पिर नए है तो जानल को स्ट्राइब कर लिजिए चले श्टाइट करते हैं बनाना फिर तो यहां पर मैंने यह एक लिटर दूद लिया है और कुछ यहां पर तयारी है मैंने कर ली है तो पहले फिया मैं ढहिए तो यहां पर थेय की की आफि प्रयावर्स डाल सकते हैं पर जो जो पसंद आपो डाल सकते हैं नारील बगेर जोब्य हो पर मैं ट्रायफित भोट थोड़े से ही डालुए क्योंकि अविकर ड्रायफित नहीं पसंदे खेल में वैसे उतना खाता है नहीं जब रजिस्ती में थोड़ा बहुत देती हूं तो यह कहा लेता है लेकि अगर खेल में पढ़ जाती है तो बिल्गों नहीं खाता है और खेल इसलिए मैं ट्रैफल बहुती हम डाले है लाद कि आपके ही पारे सब्सक्राइब का सकते हैं उब खुआ चाहिए लाद करें लुक्त दाले हैं अगर आपके बच्चों को पसंद है ता आप बिल्कुल डाल सकते हैं खीर हो गया हो गया यह सब तो ड्राइफोर्स पड़ते हैं को ज्यादा टेश्टी लगते हैं चलिए अपर थोड़ी दिर पकने देते हैं तो यह देखिए यहां पर जो चाओल है बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं तो अब मैं इसमें चीनी डाल दे रही हूं और चीनी का क्या है कि चीनी आप अपने स्वाद के हिसाफ दालेगा कि आप कोई बहुत जादा मीठा खाता है कोई कम मीठा पसंद करता है तो इसलिए मैं चीनी आप अनगवे जालने आप है पको ज्यादा मीठा खाना या पी कम मीठा खाना है यह हम आम की खेर बना रहे हैं तो बहुत कि आप का हैसा है आपने कौन सा आम लिया है आपको ज्यादा मीठा यह पिर artistic कि तो आ मसीच है ज्यादा मीठा निये थी इसलिए मैंने जीनी थोड़ी से बढ़ा कर डाली थी और आपने सवाथ के हिसाब तो ऊमने मेठा को खाना है तो बस हैं इने जीनी डाल है और चिनी दाल दी है और इसमे यहां पर थोड़ा से मैंने ये कि इसमें पक जा तो अच्छा आएगा, तो इसे ठीज़ तो यह देखिए, इसमें फ़ोगे थाँ के दीज़ खांदे को फूरा थे थाँ हो गया है, भी खोड़ादादा का की जाँ है. और यह आम की पूरे में मेडियम साइज ही फिर आप में पुरे पुरे पल्प का निकाल के इसको को इसको ठाल पर निखे ग्राइंट करें तो यह लेखिये अन्हें वहुआ गरम है की हम थन्दा कर लें झाल के इसके फिर्ज में रग दिंगे। और जब अच्छी से चल हो जाएगी तो फिर हम इसे सर्फ करेंगे तो चलिए मैं आपको सर्फ करके दिखाती हूँ तो यहां पर मैंने एक बॉल में खीर निकाल ली है और खीर को हम थोड़ा सा गार्निस करेंगे तो गार्निस करने के लिए आप कोई भी ड्राफूर्स का यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंदो पर आम के पिसे पर सजोर डालिएगा क्योंकि आम के खीरे देखने में बहुत ही अच्छी लाएगी और खाने में पर टेश्टी लाएगी तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना